हेलो दोस्तों, मेरा नाम प्रदीप कुमार और आप देख रहे हैं A B C four you YouTube channel. दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे कि प्रोफेशनल टाइप का color correction आप कैसे कर सकते हैं Photoshop में। जैसा कि आप देख सकते हैं, ये फ़ोटो कुछ इस तरह से था और इसको करेक्शन करने के बाद ये फ़ोटो कुछ इस तरह से बनाया गया है। तो इसी तरह का मैं फ़ोटो एडिटिंग करना इस वीडियो में सिखाऊंगा। तो दोस्तों चलिए अब अपने टॉपिक की ओर बढ़ते हैं। और दोस्तों वीडियो आपको अच्छा लग रहा हो तो प्लीज़ लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो रेड कलर वाले सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बेल घंटी दिखेगा उस पर क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशन पे क्लिक कर दीजिएगा। इससे क्या होगा कि आपको न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहेगा। तो चलिए अब अपने टॉपिक की ओर बढ़ते हैं। तो दोस्तों हमारे पास ये एक पिक्चर है। एग्जाम्पल के लिए इसी पिक्चर को हम ओपन कर लिए हैं। ओपन करने के बाद सबसे पहले आपको क्या करना होगा, डुप्लीकेट बनाना होगा कंट्रोल जे करके। यहाँ से आप देख सकते हैं ये दो लेयर हमारे पास बनके रेडी हो गया। अब हम क्या करेंगे, यहाँ से देखिए आपको डब्लू प्रेस करना है और यहाँ से क्विक सिलेक्शन टूल से आपको फ़ोटो को सिलेक्शन करना है। आप चाहें तो अपने अनुसार जो भी टूल से फ़ोटो को सिलेक्शन करना चाहें आप अपने अनुसार से कर सकते हैं। हम यहाँ क्विक सिलेक्शन टूल यूज कर रहे हैं जैसा कि आप देख सकते हैं। ये देखिए आप इस तरह से फ़ोटो को बहुत बारीकी से सिलेक्शन करना है। उसके बाद यहाँ से आपको क्या करना है, मास्क पे क्लिक कर लेना है। उसके बाद यहाँ से मास्क लग जाएगा और आप क्या करेंगे, ये जो नीचे वाला लेयर है इस पे क्लिक करके इसको हाइड कर लेना है। उसके बाद ये मास्क है, इस पे राइट क्लिक करना है और यहाँ से रिफाइन मास्क पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ से ये ऑप्शन व्यू का ऑप्शन, इसमें एरो पे क्लिक करेंगे तो इसमें बहुत सारे ऑप्शन आएगा। तो दो नंबर वाले ओवरले पे क्लिक करना है। उसके बाद आप क्या करेंगे, यहाँ से स्मार्ट रेडियस पे क्लिक कर लेना है। उसके बाद आप अपने अनुसार पिक्चर को जूम कीजिए, जैसा कि आप देख सकते हैं आप अपने सुविधा के अनुसार और ब्रशेस को छोटा बड़ा आप कर सकते हैं। उसके बाद ये कुछ इस तरह से आपको करना है ताकि आपका जो फोटो है वो अच्छे से सिलेक्शन हो।
ये देखिए इतना हो जाने के बाद अब आप क्या करेंगे, बहुत अच्छे से ये सिलेक्शन बनाना है आपको बहुत बारीकी से, ऐसा नहीं लगे कि आप ये फ़ोटो क्रॉप किए हैं। अगर आप अच्छे से नहीं करेंगे तो वो बहुत ही एजेस दिखेगा, तो वो अच्छी बात नहीं है। उसके बाद इतना हो जाने के बाद अब आप क्या करेंगे, इसमें फीदर दे देंगे। यहाँ देखिए फीदर वाले ऑप्शन है, तो डेढ़ वन पॉइंट फाइव से one point five seven pixel दे सकते हैं। उसके बाद यहाँ से आप ओके कर देंगे। तो ये देखिए आपका पिक्चर कुछ इस तरह से बहुत ही बारीकी से ये क्रॉप हो जाएगा। उसके बाद आप क्या करेंगे, नीचे वाले लेयर जो है उसको शो करवा लेना है और ये जो मास्क है इस पे राइट जैसे कि कीबोर्ड में कंट्रोल की दबाना है और इस पे मास्क पे एक बार क्लिक कर देंगे। तो ये देखिए पिक्चर सिलेक्शन होगा जो आप क्रॉप किए हैं। उसके बाद अब आप यहाँ से जाएंगे सेलेक्ट मेनू में। उसके बाद यहाँ से देखिए देखिए इसमें ऑप्शन क्या है, जैसे कि मॉडिफाई, यहाँ से जाना है आपको मॉडिफाई और यहाँ से एक्सपेंड, इस पे आपको क्लिक करके फाइव लगभग अपने पिक्चर का जो रेजुलेशन है उसी के अनुसार एक्सपेंड मोड आप कर सकते हैं। उसके बाद आप यहाँ से एडिट मेनू में जाएंगे और यहाँ से फिल मेनू, उसके बाद यहाँ से देखिए आपको इसमें बहुत सारे ऑप्शन दिखेगा, तो इसमें आपको करना है कंटेंट अवेयर, इसको क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ से ओके करेंगे। तो कंटेंट अवेयर करने से क्या होगा, जो भी अपने पिक्चर में इमेज ऑब्जेक्ट को सिलेक्ट करके कंटेंट अवेयर करेंगे वो ऑब्जेक्ट हट जाएगा, जो बैकग्राउंड रहेगा उसी से मैच करवा देगा। तो जैसे कि हम यहाँ से देखिए ऊपर वाला जो इमेज है इसको हाइड करते हैं, तो ये देखिए हमारा जो ऑब्जेक्ट सिलेक्ट था वो रिमूव हो गया है। अब हम ये जो सिलेक्शन है इसको हटाने के लिए कंट्रोल डी करेंगे, तो ये देखिए कुछ इस तरह से ये बैकग्राउंड मैच हो गया। तो ऐसा नहीं लग रहा है कि यहाँ कोई ऑब्जेक्ट था। अब हम क्या करेंगे, यहाँ से स्पॉट हीलिंग ब्रश जो होता है इसको सिलेक्ट करेंगे और यहाँ से आप क्या करेंगे, इस तरह से जितने भी दाग दाग दिख दिख रहा है उसको आप इस तरह से सिलेक्शन बना के और यहाँ से देखिए इस तरह से आपको कर लेना है। तो ये पूरी तरह से क्लियर हो जाएगा, बैकग्राउंड दिखेगा। तो दोस्तों ये आप देख सकते हैं ये जो ऑब्जेक्ट का दाग धब्बा था वो भी गायब हो गया और ये पूरी तरह से हमारा बैकग्राउंड बच गया। अब हम इसको चाहें तो यहाँ से शो करवा सकते हैं। अब ये जो नीचे वाला लेयर है बैकग्राउंड, इसी को, इस लेयर को सिलेक्ट रहते हुए आपको जाना है फिल्टर मेनू और यहाँ से ब्लर। उसके बाद यहाँ से आपको क्या करना है, टाइटल शिफ्ट ब्लर, इसको सिलेक्ट करना है। और यहाँ से देखिए ये सभी ऑप्शन है, तो यहाँ से हम पिक्चर को थोड़ा जूम कम कर लेते हैं और इसको यहाँ से अलाइन करते हैं। जैसे कि जहाँ तक आपको ब्लर करना है उतना ही एरिया को आप कर सकते हैं। तो जैसे कि हमें यहाँ तक ब्लर करना है, उसके बाद यहाँ से जो ब्लर का रेडियस है, पिक्सल है, वो पिक्सल में हम यहाँ से बढ़ाएंगे। तो ये आप देख सकते हैं कुछ इस तरह से आपका पिक्चर दिखेगा। थोड़ा सा हम इसको क्या करेंगे, जूम कर लेंगे और आप अपने अनुसार क्या करेंगे, आप पिक्चर को जो बैकग्राउंड है उसको ब्लर करेंगे। तो इतना ठीक है, थोड़ा और हम कम करते हैं और ये सही है। उसके बाद ओके यहाँ से कर लेना है। तो दोस्तों ये आप देख सकते हैं ये बैकग्राउंड भी ब्लर हो गया। अब आप क्या करेंगे, यहाँ से जो एडजस्टमेंट लेयर है इसमें जाना है और यहाँ से हुए सेचुरेशन को आपको इस पर क्लिक करना है। तो यहाँ से आप देख सकते हैं ये ऑप्शन में से आपको क्या करना है, यहाँ से ये जो है हु को आपको यहाँ से इधर पॉजिटिव प्लस की ओर बढ़ा के देखना है। आप अपने अनुसार जो भी कलर रखना चाहते हैं वो आप रखेंगे। उसके बाद यहाँ से जो सेचुरेशन है आप ये देख सकते हैं कितने पर आप रखना चाहते हैं। ज़्यादा इधर रखेंगे तो फ़ोटो ब्लैक एंड वाइट हो जाएगा। तो आपको ये ध्यान में रखते हुए जितना भी आप रखना चाहें वो आप अपने अनुसार रख सकते हैं। उसके बाद ये जो लाइटनेस है तो इधर की ओर करेंगे तो ब्राइटनेस होगा और इधर के तरफ करेंगे तो डार्क होगा। तो आप इस तरह से ये भी मैनेज कर सकते हैं। ये आप देख सकते हैं कितने पे ये सही है, इतना रहने देता हूँ। उसके बाद आप क्या करेंगे, यहाँ से इसको कंट्रोल जे करेंगे, डुप्लीकेट बनाएंगे और ये जो मास्क वाला लेयर है इसके ऊपर हम लेके जाएंगे एक लेयर को। उसके बाद यहाँ से ये जो ब्लेंडिंग ऑप्शन है इस पर क्लिक करना है और यहाँ से आपको सेचुरेशन ऑप्शन को सिलेक्ट करना है। इससे क्या होगा कि आपका पिक्चर का जो क्वालिटी है वो थोड़ा अच्छा हो जाएगा। आप देख सकते हैं हाइड करते हैं तो। उसके बाद अब आपको क्या करना है, यहाँ से ये जो ऑप्शन है फिर से एडजस्टमेंट लेयर में जाना है और यहाँ से आपको क्लिक करना है। उसके बाद देखिए आपको इसमें एक ऑप्शन मिलेगा, ये वाइब्रेंस, इस पर क्लिक करना है और यहाँ से आप जो वाइब्रेंस है इसको इधर पॉजिटिव की तरफ यानी प्लस की ओर बढ़ाना है। जैसा कि आप देख सकते हैं जैसे जैसे आप अपने अनुसार पिक्चर को रख सकते हैं। तो यहाँ से हम लगभग ये ठीक है। उसके बाद सेचुरेशन है तो इसको भी हम इतने के आसपास में रख लेंगे, तो ये हमारा सही है। उसके बाद एक और ऑप्शन यूज करेंगे, जैसे कि यहाँ से जाएंगे और कर्व, कर्व सिलेक्शन करेंगे और थोड़ा सा इसको क्या करेंगे, डाउन करेंगे यहाँ से इस तरह से। आप ऊपर करेंगे तो ये ज़्यादा कलर जो ब्राइटनेस है वो बढ़ जाएगा। तो हमें लो करना है, डार्क करना है, तो ये आप देख सकते हैं। तो ये तो हो गया। अब हम बात करते हैं कि यहाँ से ये जो लेयर है इस पे सिलेक्ट रखना है। जैसा कि आप देख सकते हैं ये जो जो ऑब्जेक्ट है आपका पिक्चर है उसको सिलेक्शन करना है और इसी पे आपको एक न्यू लेयर बनाना है और यहाँ बैकग्राउंड में आप ब्लैक कलर सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद यहाँ से बी प्रेस करेंगे, यानी ब्रश टूल सिलेक्ट करना है। उसके बाद यहाँ से देखिए इस तरह से आप क्या करेंगे, ये देखिए ऐसे आपको चारों तरफ से ये हो गया इस तरह से, ठीक है। ये अभी धीरे धीरे हो रहा है। अब इतना हो जाने के बाद आप क्या करेंगे, यहाँ से जो है इसका ब्लेंडिंग ऑप्शन चेंज करेंगे। जो भी आपके पिक्चर के अनुसार रहेगा उसी को आप सिलेक्ट करेंगे। जैसा कि आप देख सकते हैं ये बहुत अच्छा है और यहाँ से थोड़ा इसका जो ओपेसिटी है हम कम कर लेंगे। तो ये देखिए आपका पिक्चर कुछ फाइनल इस तरह से होगा। तो यहाँ से अभी इस पिक्चर को आप सेव करना चाहते हैं तो यहाँ से अगर आप पीएनजी में सेव करना चाहते हैं तो पीएनजी में, पीएसडी में सेव करना चाहते हैं तो पीएसडी में आप अपने अनुसार इस पिक्चर को सेव कर सकते हैं। तो यहाँ से फाइल मेनू में जाएंगे और यहाँ से सेव एज करेंगे और यहाँ से देखिए जो भी नेम देना चाहते हैं वो दे सकते हैं। उसके बाद यहाँ से इसमें जेपीजी ऑप्शन दिखेगा, इसको सिलेक्ट करना है और यहाँ से हम फ़ोटो नाम दे देते हैं, उसके बाद सेव कर लेंगे। तो ये पिक्चर आपका सेव हो जाएगा। तो दोस्तों मैं आशा करता हूँ कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद आया होगा तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिए। तो बस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इसी टॉपिक के साथ।